Hello everyone, welcome you all to Adda247 class 9th and 10th channel. I am Saurabh Sharma और आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं number of tangents from a point on a circle. इससे पिछले प्रीवियस सेशन के अंदर हमने circle चैप्टर के अंदर पढ़ लिया था कि tangent to a circle के बारे में, कि what is a tangent, कि टेंजेंट क्या होता है, सेकेंट क्या होता है, वो किस, किस तरह से पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट हम देखते हैं, रेडियस और टेंजेंट के बीच में क्या रिलेशन होता है, ये सब हम प्रीवियस सेशन में डिस्कस कर चुके हैं। अब आज हम बात करेंगे number of tangent from a point on a circle पे। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने आज के सेशन की। तो सबसे पहले बच्चों, अगर हम जानते हैं टेंजेंट क्या होता है, हम सभी जानते हैं कि सर टेंजेंट का मतलब क्या होता है। अब पॉइंट पे, किसी एक पॉइंट पे, circle पे, circle पे टेंजेंट हमें ड्रॉ करना है। अब पॉइंट की कंडीशन अलग-अलग हो सकती है। सबसे पहले फर्स्ट केस अगर मैं लेता हूं, जब पॉइंट जो है वो लाई इनसाइड द circle, कि वो circle के अंदर की तरफ लाई करे, तो उस सिनेरियो में हम कैसे बताते हैं कि सपोज करो कि जैसे कोई एक ये circle है और ये पॉइंट इसके अंदर लाई कर रहा है, तो इस कंडीशन में क्या आप इस पे कोई टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हो कि सर इस पॉइंट से क्रॉस होती हुई अगर मैं कोई भी लाइन यहाँ पे ड्रॉ करूं तो वो क्या करेगी, circle को दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करते हुए जाएगी कि सर इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हुए जा रही है। तो इस केस में क्या ये टेंजेंट होगा, क्या ये टेंजेंट होगा? अगर इस पॉइंट से कोई भी दूसरी लाइन पे अगर मैं क्रॉस करूं तो वो भी इसको क्रॉस करते हुए दो पॉइंट्स पे कट करते हुए जाएगी, तो क्या ये टेंजेंट कहलाएगी? नहीं सर, इसे हम टेंजेंट नहीं कहते। इस केस में जब कोई लाइन circle को दो पॉइंट्स पे कट करती है तो उसे हम क्या कहते हैं, सेकेंट कहते हैं, ना कि टेंजेंट। तो इस केस के अंदर हम बोलेंगे कि अगर पॉइंट जो है वो circle के अंदर लाई कर रहा है, अंदर की तरफ है, तो उस केस में आप कोई भी टेंजेंट उस पर ड्रॉ नहीं कर सकते। देख लो, जैसे ये लाइन भी आपने ड्रॉ करके देखी तो इस केस में कोई भी टेंजेंट नहीं होगी। So there is no tangent when a point lie inside the circle, कि जब पॉइंट जो है वो circle के इनसाइड लाई करेगा तो उस केस के अंदर कोई भी टेंजेंट नहीं होने वाली। चलिए नेक्स्ट केस पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट केस क्या कहता है सर, अगर पॉइंट कहाँ हो, अब की बार लाई ऑन द circle, कि वो circle के ऊपर लाई करे, कि जैसे हम देखें कि कोई एक circle है और ये पॉइंट जो है अब की बार कहाँ है, circle के ऊपर लाई कर रहा है, circle की बाउंड्री पे है, तो इस केस में इस पे कितने टेंजेंट क्रॉस हो सकते हैं कि सर हम देखें तो इस पे सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल टेंजेंट क्रॉस हो सकता है। अगर आप इस केस के अंदर नंबर और दूसरे अगर लाइंस क्रॉस करने की कोशिश करोगे तो वहां पे और कोई भी टेंजेंट नहीं होगी। कि सर इस पॉइंट से अगर क्रॉस करती हुई अगर मैं सपोज कोई दूसरी लाइन ड्रॉ करूं तो वो लाइन क्या करेगी, वो लाइन क्या करेगी, circle को दो पॉइंट्स पे कट करते हुए जाएगी, और दो पॉइंट्स पे कट करने वाली लाइन को मैं टेंजेंट नहीं कहता। अगर आप यहां पे इस पॉइंट से सपोज ये लाइन ड्रॉ करते तो ये भी क्या करेगी, कोई भी लाइन आप ड्रॉ कर लो कि सर एक पॉइंट से हम जानते हैं कि सर एक पॉइंट से कितनी लाइंस क्रॉस हो सकती है, सर इनफाइनाइट लाइंस क्रॉस हो सकती है। कि सर यहाँ पे देख रहा हूँ जैसे ये लाइन है, ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन है, तो एक पॉइंट से तो इनफाइनाइट लाइंस क्रॉस होती है, लेकिन टेंजेंट उसमें से कौन है, सिर्फ और सिर्फ एक। तो इस केस के अंदर हम बोलते हैं सिर्फ एक टेंजेंट, ओनली वन टेंजेंट। जब पॉइंट जो है वो circle के ऊपर लाई करता है तो उस केस में हम बोलते हैं ओनली वन टेंजेंट, सिर्फ एक टेंजेंट क्रॉस होती है। अब इसकी जगह अगर हम देखें कि सपोज थर्ड केस क्या होता है, जब पॉइंट कहाँ हो, आउटसाइड द circle हो, कि सबसे पहले पॉइंट कहाँ था, circle के अंदर था, फिर हमने उसको circle की बाउंड्री पे खिसका दिया, देन उसके बाद अब पॉइंट को हमने कहाँ ले लिया, circle के बाहर। कि जैसे हम देखें कि सपोज ये कोई circle है, circle है और इसके पॉइंट कोई पी इसके बाहर है, आउटसाइड द circle है, तो इस केस में आप इस पे कितने tangents ड्रॉ कर सकते हो कि सर इस पॉइंट से तो इनफाइनाइट लाइंस क्रॉस हो रही है, लेकिन उसमें से टेंजेंट कितनी होगी जो इस circle पे टेंजेंट होगी, कितनी लाइंस हो सकती है कि सर एक लाइन ये वाली जो इस पॉइंट पे टच करते हुए जा रही है, एक पॉइंट ये वाली जो इस पॉइंट पे टच करते हुए जा रही है। तो इस केस में आपने देखा कि जब पॉइंट आउटसाइड द circle है तो उस केस में number of tangents कितने होते हैं सर, टू होते हैं, two tangents can be drawn. बात क्लियर हुई? तो हमने तीनों केसेस समझ लिए कि अगर पॉइंट circle के अंदर है तो उस केस में नो टेंजेंट, कोई भी टेंजेंट ड्रॉ नहीं हो सकती। अगर पॉइंट circle के ऊपर है, circle की बाउंड्री पे है, तो उस केस में सिर्फ एक टेंजेंट ड्रॉ हो सकता है। और वहीं अगर circle, अ, circle के बाहर है अगर कोई पॉइंट, तो उससे number of tangents कितने हो सकते हैं सर, टू हो सकते हैं। मैं number of tangents कितने होंगे, टू होंगे। चलिए अब इसी पे बेस्ड हम यहाँ पे एक थ्योरम समझते हैं कि सर जब हम बात करते हैं थ्योरम नंबर 10.2 की, थ्योरम नंबर 10.2 क्या कहती है, the length of a tangent drawn from an external point on a circle to a circle are equal. कि सर ये थ्योरम क्या कहती है कि सर एक ये circle है, ये circle है, अब इस circle पे outside the, outside the circle अगर कोई भी एक पॉइंट है, सपोज ये कोई पॉइंट है P, तो इससे हमने अभी बात करी थी सर कितनी tangents क्रॉस हो सकती है कोई circle के बाहर आउटसाइड अगर कोई पॉइंट है तो उससे number of tangents हो सकती है सर कितनी, दो। number of tangents होती है सर दो। सपोज ये एक टेंजेंट पी ए है और दूसरी वाली टेंजेंट पी बी है, दो tangents क्रॉस होती है। तो ये दोनों tangents की जो लेंथ है यानी कि पी क्यू और पी बी, पी ए और पी बी, ये दोनों क्या होती है, इक्वल होती है। ये थ्योरम ये बोल रही है कि सर दोनों जो tangents की लेंथ है ना P A and P B, ये दोनों क्या होते हैं सर, इक्वल होते हैं।
बात क्लियर हुई? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है अपने आप में कि सर अगर हम किसी एक्सटर्नल पॉइंट से circle पे दो Tangents ड्रॉ करते हैं तो उन दोनों Tangents की लेंथ हमेशा क्या होती है, इक्वल होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आपको ये याद रखना है। क्वेश्चन अभी हम जब सॉल्व करेंगे तब आपको ये बहुत हेल्प करने वाला है, ठीक है। अब हम चाहें तो इसे प्रूफ भी कर सकते हैं। प्रूफ करने के लिए कैसे कि सर देखो यहाँ पे आपने ये पॉइंट ले लिया, ये सपोज circle का सेंटर है, सपोज circle का सेंटर है, और इस सेंटर से ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट ए, कि सर ये जो टेंजेंट पी ए है इसका पॉइंट ऑफ कांटेक्ट क्या है, ए है, और ये जो टेंजेंट पी बी है इसका पॉइंट ऑफ कांटेक्ट क्या है, पी बी, पॉइंट बी है। पॉइंट ऑफ कांटेक्ट याद है लास्ट सेशन के अंदर हमने पढ़ा था कि सर पॉइंट ऑफ कांटेक्ट क्या होता है, जिस पॉइंट पे टेंजेंट circle को टच करती है वो पॉइंट क्या कहलाता है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट। और पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को सेंटर से अगर हम ज्वाइन कर दें, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट कहाँ है, circle की बाउंड्री पे, ए और बी दोनों पॉइंट circle की बाउंड्री पे हैं। तो इन पॉइंट्स को अगर मैं सेंटर से ज्वाइंट करूंगा तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, रेडियस को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये इस circle की रेडियस, ये भी इस circle की रेडियस को रिप्रेजेंट कर रहा है, ओ ए और ओ बी दोनों circle की रेडियस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अब हम इसमें क्या करते हैं सर, देखो मुझे गिवन क्या क्या है और मैं क्या क्या मुझे प्रूव करना है, ये सबसे पहले मैं लिख लेता हूं। कि सबसे पहले मैं लिखता हूं सर गिवन, गिवन हमें ये है कि एक circle है जिसका सेंटर है ओ, इस circle with centre O, centre O, और इस पे किसी एक्सटर्नल पॉइंट ए, किसी एक्सटर्नल पॉइंट पी से दो Tangents हैं, पी ए और पी बी, दो tangents, two tangents from an external point, from external point P there are two tangents P A and P B, ये है। और मुझे प्रूफ क्या करना है कि सर हमें ये प्रूफ करके बताना है कि ये दोनों Tangents की जो लेंथ है पी ए और पी बी, ये दोनों क्या हैं, इक्वल होती हैं, P A is equal to P B, ये दोनों इक्वल होती हैं। तो हमने सबसे पहले इसमें कंस्ट्रक्शन किया कि सबसे पहले आपने इसमें क्या किया, कंस्ट्रक्शन किया, और कंस्ट्रक्शन हमने क्या किया कि सर ओ ए और ओ बी को ज्वाइंट कर दिया, कि ओ सेंटर को ए से और सेंटर को बी से हमने ज्वाइंट कर दिया, जो दोनों क्या है, रेडियस हैं। तो हम लिख सकते हैं by construction O A is equal to O B is equal to radius R, ये दोनों क्या है, रेडियस हैं। अब साथ में हम इसमें कंस्ट्रक्शन में ये क्या करते हैं कि सर इसके सेंटर को इस एक्सटर्नल पॉइंट से भी हम ज्वाइंट कर देते हैं, कि इन दोनों को भी हमने क्या कर दिया, ज्वाइंट कर दिया, कि ओ पी को भी ज्वाइंट कर दिया, कि join O P, ठीक है। अब मैं इसे प्रूव करता हूं, अब मैं इसे प्रूव कर रहा हूं, ठीक है। तो इसका हम कर रहे हैं अब सॉल्यूशन। ओके, तो मैं अब इसे प्रूव करने वाला हूं। तो सॉल्यूशन इसका कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे आप जरा इस डायग्राम को देखो तो आपको दो ट्रायंगल्स दिख रहे होंगे। एक ट्रायंगल आपको ओ ए पी और दूसरा ओ बी पी, दो ट्रायंगल्स दिख रहे हैं। अगर मैं इन दोनों ट्रायंगल्स को कैसे भी करके कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दूं तो क्या सीपीसीटी से हम कह सकते हैं कि सर ये लाइन पी ए पी बी के इक्वल होगी? बोलो होगी। अगर ये आपने सोचा तो देखो मैं लिखता हूं कि in triangle O A P and in triangle O B P, O B P, जरा इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर देखें तो हम कह सकते हैं सर इसकी रेडियस ये O A side O B side के इक्वल होगी। बोलो क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या है, रेडियस है। कि sir O A side O B side के इक्वल है, ओ ए इस ट्रायंगल की साइड ओ ए इस वाले ट्रायंगल की साइड ओ बी के इक्वल है। क्यों? क्योंकि ये सर रेडियस है, रेडियस ऑफ circle, और रेडियस हमेशा इक्वल होती है। अच्छा जरा देखें कि सर हमें पता है लास्ट सेशन के अंदर जब हमने tangent to a circle पे हमने बात करी थी तब हमने ये भी पढ़ा था कि टेंजेंट जो होती है circle पे जो टेंजेंट होती है वो हमेशा रेडियस पे क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। तो बोलो क्या ये वाला एंगल 90 डिग्री का होगा? क्या ये वाला एंगल इस रेडियस और ये टेंजेंट इन दोनों के बीच में ये वाला एंगल 90 डिग्री का होगा? तो मैं कह सकता हूं सर इस ट्रायंगल का एंगल ए इस ट्रायंगल के एंगल बी के इक्वल है, दोनों 90 डिग्री के हैं, ठीक है, लिख दिया। तो सर हमने लिखा angle A is equal to angle B is equal to 90 degree. और रीजन क्या है कि सर एंगल ए 90 डिग्री का क्यों है? क्योंकि सर ओ, ओ ए परपेंडिकुलर होगी जो कि रेडियस है किस पे, टेंजेंट पी ए पे, और बी जो है वो 90 डिग्री का क्यों है? क्योंकि सर ओ बी परपेंडिकुलर है किस पे, पी बी पे, जो कि टेंजेंट है। टेंजेंट और रेडियस हमेशा एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होते हैं, तो ये हमने लिख दिया एंगल 90 डिग्री। और क्या आप देख सकते हो कि सर ये वाली साइड ओपी दोनों ट्रायंगल्स के अंदर कॉमन दिख रही है, दोनों ट्रायंगल्स में कॉमन दिख रही है। तो मैंने यहां पे लिखा कि sir OP is equal to OP. देखो ये क्या है, कॉमन है, कॉमन है। तो जरा देखो अब राइट एंगल ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल कैसा है, राइट एंगल ट्रायंगल। तो जब राइट एंगल ट्रायंगल आता है उसमें हम कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करते हैं तो हमेशा थोड़ा ध्यान रखो कि सर ये राइट एंगल, इसके सामने वाली साइड हाइपोटेनियस और रिमेनिंग टू साइड्स में से कोई एक साइड, तो कौन सा क्राइटेरिया यहां लग रहा है कि सर यहां पे भी देखो राइट एंगल, इसके सामने वाली साइड ये हाइपोटेनियस और रिमेनिंग टू साइड्स में से एक साइड, तो आरएचएस क्राइटेरिया से क्या आप कह सकते हो ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं? कौन से क्राइटेरिया से सर? आरएचएस, राइट एंगल उसके सामने वाली साइड हाइपोटेनियस और रिमेनिंग टू साइड्स में से कोई एक साइड एस। तो हमने बोला कि सर ये हो गया राइट एंगल, इसमें ओपी है इसकी हाइपोटेनियस, ये राइट एंगल हाइपोटेनियस और ये साइड, तो हम कहेंगे ये ट्रायंगल कि triangle O A P is congruent to triangle O O B P by R H S criteria. अब अगर ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए तो मेरा काम तो हो गया कि सर ये दोनों ट्रायंगल्स को हमने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया, तो बाय सीपीसीटी हम कह सकते हैं सर इसकी साइड पी ए इसकी साइड पी बी के इक्वल होगी, तो हम लिखेंगे sir by CPCT, by CPCT हम कहेंगे कि sir P A is equal to P B. और क्या हमें यही प्रूफ करके बताना था, क्या हमें यही प्रूफ करना था? देखो जरा, हमें यही तो प्रूफ करना था और हमने इसे प्रूफ कर दिया। So this is hence proofed, हो गया सॉल्यूशन, हो गया। तो ये थ्योरम हमने समझ भी ली कि सर अगर कोई भी एक circle है और circle पे अगर किसी एक्सटर्नल पॉइंट से अगर दो tangents, कितनी मैक्सिमम कितनी tangents ड्रॉ कर सकते हैं सर, दो tangents ड्रॉ कर सकते हैं, और वो दोनों tangents की लेंथ क्या होती है, हमेशा इक्वल होती है। कोई एक circle है उस पर कोई एक्सटर्नल पॉइंट है, उस एक्सटर्नल पॉइंट से इस पर दो टेंजेंट हो सकती है, मैक्सिमम दो ही टेंजेंट हो सकती है, और इन दोनों tangents की लेंथ जो होती है वो हमेशा क्या होती है, इक्वल होती है। बात क्लियर, समझ में आ गया। अच्छा, इसके साथ साथ इस थ्योरम में कुछ और भी इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं, क्या आप देखना चाहोगे, जो आपको कहीं किताबों में नहीं मिलेंगे, जो ना ही आपसे कहीं दिए हुए हैं, तो उन रिजल्ट्स को भी हम पढ़ लेते हैं, क्योंकि वो रिजल्ट्स भी जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ना तब हमारे बहुत हेल्प करते हैं। तो चलो देख लेते हैं कौन-कौन से रिजल्ट्स हैं बच्चों यहाँ पे, कि सर यहाँ पे ये तो हमने प्रूफ करके देख ही लिया, अब इसके अंदर हम देखते हैं। <clears throat> देखो कि सर हमने अभी बात करी थी कि सर ये P इसका एक्सटर्नल पॉइंट जो इस circle पे इस एक्सटर्नल पॉइंट P से दो tangents क्रॉस हुई, एक तो PA और एक ये PB, ये था circle का सेंटर O। तो इस पे जब दो tangents क्रॉस हुई तो सबसे पहला रिजल्ट तो हमारे पास हमने अभी ये प्रूफ करके भी देखा कि PA जो है वो PB के इक्वल होता है। क्या हम लिख सकते हैं सबसे पहला रिजल्ट। रिजल्ट्स हमें क्या-क्या मिले, रिजल्ट्स हमें क्या-क्या मिले। सबसे पहला tangents की लेंथ इक्वल होती है, यानी कि sir PA is equal to PB, ठीक है। अच्छा, देन उसके बाद हमें ऑलरेडी पता है कि सर ये रेडियस है, OR क्या है रेडियस, OB क्या है रेडियस, आपने कहा था, और रेडियस हमेशा टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है, तो ये वाला एंगल 90 डिग्री का, ये वाला एंगल भी 90 डिग्री का, हमें ये भी पता है। तो अब अगर ये दोनों एंगल्स 90 डिग्री के हैं तो जरा देखना, क्या सर ये OAPB एक क्वाड्रिलेटरल है? क्या ये क्वाड्रिलेटरल है? सर एक क्वाड्रिलेटरल वो होता है जिसमें चार साइड्स हो, चार वर्टेक्स हो, चार एंगल्स हो। तो देखो इसमें चार वर्टेक्स दिख रही हैं, चार साइड्स दिख रही हैं, O A, O B, P B और पी ए, चार वर्टेक्स है सर, क्वाड्रिलेटरल कह सकता हूँ। चार इसमें व-, चार साइड्स है, चार इसमें वर्टेक्स हो गई, चार इसमें एंगल्स हो गए, तो ये एक क्वाड्रिलेटरल कहूंगा। तो इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर अब एक क्वाड्रिलेटरल की अगर बात होती है तो सर ओ ए पी बी एक क्वाड्रिलेटरल है जिसके दो एंगल्स आपको पता है 90 90 डिग्री के, तो रिमेनिंग टू एंगल्स का सम क्या होगा? जरा सोचो कि सर एक राइट एक क्वाड्रिलेटरल अगर होता है तो उसके सभी कंप्लीट एंगल्स का सम कितना होता है, 90 डिग्री होता है, सॉरी 360 डिग्री होता है। तो सबसे पहले अगर मैं सेकंड रिजल्ट की बात करूं तो मैं लिखूंगा since O P B O A, O A P B, हम अगर इसे लिखें since O A P B is a quadrilateral, क्या है, एक क्वाड्रिलेटरल है, तो इसके सभी एंगल्स का सम यानी कि angle O plus angle A plus angle P plus angle B, इन सभी एंगल्स का सम कितना होगा सर, 360 डिग्री होगा। बिल्कुल सर 360 डिग्री होगा। अब आपको इसमें से पता है कि सर एंगल ए और एंगल बी तो 90 डिग्री के हैं, क्योंकि ये तो क्या है, रेडियस और tangents के साथ बीच बनने वाले एंगल्स हैं, तो ये एंगल 90 डिग्री का, तो मैं लिखूं sir angle O plus angle P plus angle A की जगह मैंने लिख दिया 90, और एंगल बी की वैल्यू भी कितनी है सर 90 इज इक्वल टू कितना 360। अब 90 और 90 180 होता है, 180 उधर जाके सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपके पास क्या ये रिजल्ट आएगा कि sir angle O plus angle P is equal to 180 degree. और दो एंगल्स का सम अगर 180 होता है तो उन एंगल्स को हम क्या कहते हैं, एक दूसरे के सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री एंगल्स। तो यहाँ पे रिजल्ट क्या निकालना था हमें, मेन इंपॉर्टेंट यही था कि ये जो एक्सटर्नल पॉइंट जहां से ये दोनों tangents क्रॉस हो रही है, ये वाला एंगल और सेंटर्स के बीच में, इन दोनों रेडियस के बीच में इस कंडीशन में बनने वाला एंगल, ये दोनों एंगल्स एक दूसरे के क्या हैं, सप्लीमेंट्री हैं। या अगर आपको जैसे ये सपोज करो दे दिया हुआ हो कि ये एंगल सपोज 30 डिग्री का है, तो आपसे पूछेगा क्वेश्चन इस तरह से आपसे पूछे जाएंगे कि आप बताओ फिर ये वाला एंगल इन इस ये एंगल सेंटर पे जो एंगल बन रहा है ये कितने डिग्री का होगा, तो सीधे सीधे बता दूंगा सर ये दोनों का सम 180 होता है, तो ये 30 है तो सीधा सा है ये एंगल 150 डिग्री का होगा। तो बोलो अगर इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे गए तो आप बता सकते हो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक रिजल्ट आया हमारे पास कि सर ये जो दोनों एंगल्स होते हैं ना, सेंटर पे बनने वाला एंगल और इस एक्सटर्नल पॉइंट पे बनने वाला एंगल, इन दोनों एंगल्स, ये दोनों एंगल्स क्या होते हैं, एक दूसरे के सप्लीमेंट्री होते हैं। बात क्लियर? सबसे सेकंड वाला रिजल्ट हमने पढ़ लिया, चलिए ये हमें समझ में आ गया, ठीक है सर। अब और, और क्या जरा देखो, अगर मैं अब इसमें हमने क्या किया था कंस्ट्रक्शन के टाइम पे कि सर P को O से ज्वाइंट कर दिया था, तो अगर इन दोनों को हम ज्वाइंट करें, फिर उसके बाद हमने क्या किया था सर, इन दोनों ट्रायंगल्स को आपने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया था, किया था ना आपने कि सर आरएचएस क्राइटेरिया से अभी हमने जस्ट इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना सीखा था। तो जब हमने कॉन्ग्रुएंट इनको प्रूफ किया तो सीपीसीटी से आपने कहा था सर पीए पीबी के इक्वल होगा, तो बाय सीपीसीटी, बाय सीपीसीटी क्या मैं ये कह सकता हूं सर ये वाला एंगल जो है वो इस वाले एंगल के भी इक्वल होगा। बात क्लियर हुई कि सर यहां देखो कि सर हमें पता है थर्ड रिजल्ट क्या है कि since, since triangle OAP, triangle OAP is congruent to triangle OBP by RHS rule, RHS rule. तो सीपीसीटी से मैं कह सकता हूं सर ये वाले एंगल को अगर सपोज 1 कहता हूं, इस वाले एंगल को 2 कहता हूं, तो मैं कह सकता हूं सर सीपीसीटी से angle 1 is equal to angle 2। So from CPCT, हम लिख सकते हैं sir angle one is equal to angle two. और सेम इसी तरह से क्या सीपीसीटी से हम ये भी कह सकते हैं कि सर इसका ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। तो समझने के लिए अगर मैं इसे थ्री कहूं, इसे फोर कहूं, इसे फोर कहूं, तो ये दोनों एंगल्स भी क्या है, एक दूसरे इक्वल हैं। So angle three is equal to angle four. यानी कहने की बात ये हुई कि सर सेंटर को जो एक्सटर्नल पॉइंट से ये जो लाइन ज्वाइंट करती है, ये इन दोनों एंगल्स को क्या कर रही है, बाइसेक्ट कर रही है। कि सर ये वाला एंगल इसके इक्वल, ये वाला एंगल इसके इक्वल, तो ये इन एंगल्स को क्या करती है, बाइसेक्ट करती है, बाइसेक्ट करती है। बात क्लियर हुई? ठीक है। अब बाइसेक्ट करने के बाद ये भी हमने एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट निकाल लिया कि ये लाइन क्या करती है, ये लाइन क्या करती है, ओपी लाइन क्या करती है कि सर ये इन एंगल्स को बाइसेक्ट करती है। ये भी एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट हमने निकाल लिया। Then उसके बाद एक और रिजल्ट लास्ट और एक देखो रिजल्ट क्या कहता है कि सर अब ये ट्रायंगल ए ओ ए पी या ओ बी पी दोनों में सेम चीज है, तो मैं किसी भी एक ट्रायंगल को लेता हूं कि सर ओ ए पी को ले लिया हमने, समझना जरा, आपको पता है ये वाला एंगल 90 डिग्री का है, इस ट्रायंगल के अंदर ये वाला एंगल 90 डिग्री का है, तो इन दोनों एंगल्स का सम कितना होगा कि सर एक एंगल, एक ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम 180 होता है, एक एंगल अगर 90 है तो रिमेनिंग टू एंगल्स का सम क्या होगा कि सर इनका सम 90 होगा। और जो दो एंगल्स का सम 90 होता है तो उस एंगल्स को हम क्या कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री। तो ये जो दोनों एंगल्स होते हैं ना, ये क्या होते हैं, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री। तो हम यहाँ पे फोर्थ रिजल्ट ये भी लिख सकते हैं कि sir angle one plus angle three is equal to 90 degree. और साथ ही इसी तरह से सिमिलरली आप इसमें भी लिख सकते हो थ्री और फोर एंगल का सम कि angle, angle two plus angle four is equal to 90 degree, ये भी होता है, ये भी होता है। तो अब समझने के लिए देखो, अगर आपको सपोज, सपोज करो कि आपको क्वेश्चन में बोल दिया जाए कि सपोज एंगल वन आपको ये दिया हुआ हो कि सपोज एक क्वेश्चन में जनरल ऐसे ही ले रहा हूं कि सपोज एंगल वन दिया हुआ है आपको कितना कि सर 20 डिग्री का आपको दिया हुआ है एंगल 20 डिग्री का, और आपसे पूछता है कि आप बताओ फिर angle A O B, A O B angle की वैल्यू क्या होगी, तो क्या आप बता सकते हो कि सर देखो ये एंगल 20 का है, अगर ये वाला एंगल मुझे पता है सर ये एंगल गिवन है मुझे 20 डिग्री का, तो ये एंगल अगर 20 का है तो ये वाला एंगल 3 कितने का होगा सर, एंगल 3 की वैल्यू, एंगल 3 की वैल्यू अगर मैं पूछूं आपसे तो आप 90 में से इसको माइनस करके आप बोल दोगे सर ये होगा 70 डिग्री का। और मुझसे तो एंगल ए ओ बी ये कंप्लीट एंगल पूछ रहा है, मुझे पता है एंगल 3 और एंगल 4 एक दूसरे के क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, तो ये 70, तो इसका मतलब एंगल 4 जो है ये भी 70 डिग्री का हुआ। बात क्लियर हुई? अगर ये दोनों 70 70 पता लग गए तो आप इस एंगल एओबी की वैल्यू बता सकते हो कि सर ऐसा अगर क्वेश्चन मुझसे पूछ लिया ना तो मैं तुरंत आंसर दूँगा कि एंगल एओबी की वैल्यू कितनी होगी सर, 140 डिग्री। तो देखो ये सब रिजल्ट्स अगर आपको ध्यान है ना तो आप इजीली इन क्वेश्चंस को हैंडल कर सकते हो। अदरवाइज बच्चे क्या इन क्वेश्चंस के अंदर कंफ्यूज हो जाते हैं। अब ये सब रिजल्ट्स जो हमने अभी मैंने आप लोग को डिस्कस करे, ये जो रिजल्ट्स यहाँ पे चार रिजल्ट्स ये आपको बताए, ये कहीं किताबों में लिखे हुए नहीं मिलेंगे, ये आपको सिर्फ जानने को मिलेंगे मेरी क्लास के अंदर। ठीक है बच्चों, तो ये थ्योरम भी हमने पढ़ ली और इस थ्योरम को हमने प्रूफ भी कर लिया और इससे हमने जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स थे वो भी हमने डिस्कस कर लिया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब हम क्वेश्चंस पे बात करते हैं। देखो अब इस पे बेस्ड क्वेश्चंस आपसे किस किस तरह से पूछे जाते हैं, जैसे यहाँ पे देखें, फर्स्ट क्वेश्चन ये है आपके पास, from a point Q the length of tangent to a circle is 24 centimeter and the distance of Q from the center is 25 centimeter. The radius of the circle, radius of the circle क्या होगी? कि सर देखो अगर यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं इसका डायग्राम ड्रॉ करूं कि सर मुझे क्या कह रहा है कि कोई एक circle है। अब circle के अंदर अभी जो हमने थ्योरम्स पढ़ी है, इन थ्योरम्स के अंदर क्या आया कि सर एक तो टेंजेंट आई, एक रेडियस आई और एक था एक्सटर्नल पॉइंट को सेंटर से ज्वाइंट करने वाली लाइन। कि सपोज कि कोई एक फ्रॉम ए पॉइंट क्यू, कोई एक पॉइंट क्यू है, the length of tangent to a circle is 24 centimetre. कि सर ये कोई circle है और इसका ये कोई सपोज एक्सटर्नल पॉइंट क्यू है, इस एक्सटर्नल पॉइंट क्यू से इसके ऊपर जो टेंजेंट ड्रॉ करी ना, ये टेंजेंट ड्रॉ करी, इसकी लेंथ मुझे गिवन है सर 24 सेंटीमीटर, ये लेंथ है टेंजेंट की, and the distance of Q from the centre is 25। कि सर इस क्यू पॉइंट की, इस क्यू पॉइंट की circle के सेंटर से जो डिस्टेंस है ये हमें गिवन है सर कितनी, 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर। तो हमसे पूछ रहा है फिर आप इसकी रेडियस कैलकुलेट करके बताओ कि सर आप ना हमें इसकी रेडियस, ये जो इसकी रेडियस है ये रेडियस आप मुझे कैलकुलेट करके बताओ। तो हमें पता है कि सिर्फ रेडियस और टेंजेंट के बीच जो एंगल बनता है वो क्या होता है, 90 डिग्री का। तो आपको यहाँ पे ये दिया हुआ है क्यू पॉइंट, इससे सपोज ओ कह दिया, इसे सपोज पी पॉइंट ले लिया, तो ये ट्रायंगल ओ पी क्यू कैसा है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो लिखूं सबसे पहले कि sir in right angle triangle O P Q, हम इसमें राइट एंगल ट्रायंगल है, सीधी सी बात है कि सर इसमें एंगल पी जो है, एंगल पी जो है वो कितना है सर 90 डिग्री का। तो राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर हम क्या लगाते हैं सर, पाइथागोरस थ्योरम। तो by using Pythagoras theorem, by using Pythagoras theorem, ये राइट एंगल है तो राइट एंगल के सामने वाली साइड क्या होती है हमेशा हाइपोटेनियस। इसके अलावा जो रिमेनिंग टू साइड्स है उनमें से किसी भी एक को आपने परपेंडिकुलर कह दिया, किसी भी एक को आपने बेस लेट कर लिया, तो आप लिखोगे बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम कि सर ओ क्यू का square is equal to OP का स्क्वायर plus P Q का स्क्वायर, बोलो करेक्ट। अब ओ क्यू की वैल्यू आपको गिवन है 25, तो आपने लिखा सर 25 का square is equal to OP की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है कि सर ये रेडियस है ओपी, इसकी वैल्यू तो मुझे कैलकुलेट करनी है, और क्या पी क्यू की डिस्टेंस टेंजेंट की लेंथ हमें गिवन है 24, इसका स्क्वायर। अब 25 का स्क्वायर अगर हम करते हैं तो वो कितना होता है सर 625, हर कोई स्टूडेंट जानता है। ओपी का स्क्वायर ये मुझे कैलकुलेट करना है, 24 का स्क्वायर बताओ कितने बच्चों को याद है कि सर 576, 576। तो मुझे कैलकुलेट करना है सर क्या ओपी, ओपी की वैल्यू, तो ओपी स्क्वायर इक्वल टू हम लिख सकते हैं 625 माइनस 576। अगर इनको सब्ट्रैक्ट करूंगा तो यहां से OP square is equal to कितना आ जाएगा सर 49। अगर 49 का स्क्वायर रूट कैलकुलेट करेंगे तो सर ओपी की लेंथ आएगी अंडर रूट में 49, और साथ में हम सर आगे अब समझदार हैं सर तो प्लस माइनस का साइन भी लगाएंगे। तो यहाँ पे जब हम इसमें ओपी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा हमारे पास प्लस माइनस सेवन, बोलो correct sir, plus minus seven आएगा। अब प्लस माइनस सेवन अगर हमारे पास आया तो यहां से आप बोलोगे sir since OP, since OP is a radius, अब अगर एक रेडियस है और क्या रेडियस किसी भी circle की एक सीधी सी बात है सर रेडियस है यानी कि डिस्टेंस है, और डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती, तो हम यहाँ पे नेग्लेक्ट कर देंगे नेगेटिव वैल्यू को। Since OP is the radius, this implies OP is equal to 7, और यूनिट क्या लिखोगे सर, सब किसमें दिया हुआ है हमें, गिवन किसमें सर सेंटीमीटर में दिया हुआ है, तो यूनिट लिखना कभी मत भूलना। ओपी की वैल्यू हो जाएगी 7 सेंटीमीटर। ये हमारा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, यही था रेडियस ओपी। जरा देखो ओपी की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी थी और हमने कैलकुलेट कर दी कितनी, 7 सेंटीमीटर। क्वेश्चन सॉल्व। कितना इजी है, अगर आपको कंसेप्ट ध्यान है तो कितना इजीली आप इन क्वेश्चंस को हैंडल कर सकते हो। चलो अगला क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बोलता है proof that the tangent drawn at the ends of diameter of a circle are parallel. कि सर ये क्या कह रहे हैं कि सर कोई एक circle है, देखो इसका डायग्राम देखो, जैसे ये कोई circle है और ए बी क्या है, सपोज इस circle की डायमीटर, तो ये कहता है कि अगर इस डायमीटर के एंड्स पे, कि सर इस एंड ए और एंड बी पे अगर हम दो tangents ड्रॉ करें, जैसे यहाँ पे पी और क्यू दो tangents ड्रॉ करेंगे ये पॉइंट ए पे और पॉइंट बी पे, तो ये दोनों tangents क्या होंगी, पैरेलल होंगी। दोनों tangents क्या होगी, पैरेलल होगी। तो सर मुझे देखो गिवन क्या है, मुझे गिवन क्या और प्रूफ क्या करना है, लिखते हैं सबसे पहले कि सर हमें ये गिवन है कि AB is a diameter, is a diameter, diameter and P एक टेंजेंट है, P is a tangent at A and Q is a tangent एट बी दो Tangents हैं और हमें प्रूफ क्या करना है, हमें ये प्रूव करना है कि इन पॉइंट ए और बी पे ये जो दो Tangents पी और क्यू हमने ड्रॉ करी है, ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं, पैरेलल हैं। कि हमें ये प्रूव करना है sir P is parallel to Q, ये हमें प्रूव करना है। तो देखो सबसे पहले हम इसका सॉल्यूशन कैसे करते हैं, बहुत ही इजी सा है, बहुत ही इजीली आप इसको प्रूव कर सकते हो कि सर ओ ए क्या है, रेडियस है, और पी क्या है, टेंजेंट है। तो इसका मतलब सर ये इन दोनों के बीच में जो एंगल बनेगा वो कितने का होगा, 90 डिग्री का। तो मैं लिखूंगा कि since OA is a radius, so OA is perpendicular to P, P पे परपेंडिकुलर होगा। इसका मतलब ये हुआ कि सर ये जो एंगल बन रहा है OAP, OAP कितनी डिग्री का हुआ सर, 90 डिग्री का। Similarly, similarly OB is also perpendicular to Q। कि सर OB क्या है, OB क्या है, रेडियस है, ये रेडियस है, और ये क्या है, Q क्या है, टेंजेंट है। तो इन दोनों के बीच में ये वाला जो एंगल बन रहा है सर OBQ, ये भी एंगल 90 डिग्री का होगा। तो हम लिख सकते हैं angle OBQ is also equal to 90 degree. अब जरा देखो कि सर अगर मैं देखूं ये दोनों लाइंस है और ये क्या हो गई, AB एक ट्रांसवर्सल और बनने वाली ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स दोनों 90 90 डिग्री के यानी कि इक्वल हैं। तो मैं किस कह सकता हूं सर यहाँ पे since angle OAP is equal to angle OBQ is equal to 90 degree. So both of these angles are alternate interior angles. So alternate interior angles are equal. अगर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होते हैं तो इसका मतलब दोनों लाइंस कैसी हैं, एक दूसरे के पैरेलल हैं। कि सर ये एंगल इसके एंगल के इक्वल है ना, दोनों ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल कब होते हैं, जब दोनों लाइंस क्या हो, पैरेलल हो। सो हम कह सकते हैं P Q, P Q, P and Q are parallel to each other. This implies P is parallel to Q where AB is A. AB क्या है, AB क्या है कि सर ये इनको इंटरसेक्टिंग करने वाली लाइन है।
ठीक है, तो यही हमें प्रूफ करना था, यही हमें प्रूफ करना था। देखो हमने प्रूफ कर दिया क्या इजीली, कितना इजीली कि सर इसका मतलब ये हुआ कि डायमीटर के दोनों एंड्स पे, देखो इन रिजल्ट्स को आप याद भी रख सकते हो कि डायमीटर्स के दोनों एंड्स पे अगर हम दो Tangents ड्रॉ करें, दोनों एंड्स पे अगर Tangents ड्रॉ करी जाए तो वो दोनों एक दूसरे की क्या होती है, हमेशा पैरेलल होती है। तो ये वाला क्वेश्चन भी हमने समझ लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। The next question is the length of a tangent from a point A at distance 5 centimetre. कि sir length of a tangent from a point A, कि सर एक टेंजेंट की लेंथ किसी एक पॉइंट ए से at a distance 5 centimetre from the centre of a circle is 4 centimetre. कि टेंजेंट की लेंथ कितनी है, 4 सेंटीमीटर है, और इस पॉइंट ए की सेंटर से जो डिस्टेंस है वो कितनी है सर, 5 सेंटीमीटर है। तो हमें बोलता है रेडियस आप फाइंड करके बताओ। फर्स्ट क्वेश्चन जैसा हमने किया था सेम वैसा ही कुछ क्वेश्चन है यहाँ पे भी। देखो कि सर ये एक circle है और कोई एक एक्सटर्नल पॉइंट यहाँ पे सपोज हो गया ए, और इस एक्सटर्नल पॉइंट ए से इस पे एक जो टेंजेंट ड्रॉ हो रही है, इसके सेंटर, ये सेंटर, सेंटर को इस एक्सटर्नल पॉइंट से हमने बोला कि सर सेंटर से इस एक्सटर्नल पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो कितनी है सर, 5 सेंटीमीटर, ये हमें गिवन है। और लेंथ ऑफ टेंजेंट कितनी है सर, 4 सेंटीमीटर, ये हमें गिवन है। तो पूछता है रेडियस आप कैलकुलेट करके बताओ ना कि सर इस पॉइंट को अगर सपोज हमने बी कह दिया तो मुझे ओबी की लेंथ, ये रेडियस, ये हमें कैलकुलेट करनी है। तो देखो सर पिछले क्वेश्चन में जैसे हमने किया था ये एंगल क्या होगा, राइट एंगल ट्रायंगल, तो इन ट्रायंगल ओ बी ए फटाफट से हम कर देते हैं, इसमें लगा देंगे Pythagoras theorem. So in triangle O B A, अगर इसमें हमें पता है कि sir angle B is 90 degree, so by using Pythagoras theorem हम इसमें कह सकते हैं कि सर हाइपोटेनियस ओ ए का square is equal to O B square plus A B का square, A B square. So O A की वैल्यू आपको गिवन है 5, 5 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, डायरेक्ट लिख दूं 25। ओ बी की वैल्यू मुझे कैलकुलेट करनी है जो रेडियस है, रेडियस इसकी जगह लिख दूं तो आर स्क्वायर। ए बी की वैल्यू आपको गिवन है 4, 4 का स्क्वायर करोगे तो डायरेक्ट लिख दूं सर 16, तो यहां से रेडियस का स्क्वायर इज इक्वल टू 25 में से 16 माइनस करोगे, आप लिखोगे 25 माइनस 16, सो यहां से आपके पास रेडियस का स्क्वायर आ गया कितना सर 9। तो यहां से आर इज इक्वल टू आप बताओगे प्लस माइनस 3, सिंस are एक रेडियस है नेगेटिव हो नहीं सकती, तो हम यहाँ पे बोलेंगे sir neglecting the negative value, so R is equal to 3 unit लिख दोगे सेंटीमीटर। ये इसका आंसर, हमें यही तो कैलकुलेट करना था, तुरंत हमने कैलकुलेट कर दिया। ठीक है बच्चों, तो ये क्वेश्चन भी सॉल्व। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Two concentric circles are of radius 5 centimetre and 3 centimetre की। सर दो कॉन्सेंट्रिक Circles, कॉन्सेंट्रिक Circles क्या होते हैं, जिनकी, जिनका सेंटर क्या हो, एक ही हो। Find the length of chord of larger circle which touches the smaller circle. कि सर हमें एक कॉर्ड की लेंथ कैलकुलेट करनी है, जो कॉर्ड की लेंथ लार्जर circle के कॉर्ड की लेंथ कैलकुलेट करनी है, जो स्मॉलर circle को क्या करता है, एक टच करता है। टच करता है यानी कि उसके ऊपर टेंजेंट है। तो सर सीधी सी बात होगी, देखिए जरा इसका डायग्राम देखते हैं कि जैसे सर देखो ये दो कॉन्सेंट्रिक Circles हैं जिनका सेंटर क्या है, कॉमन सेंटर है ओ, ठीक है। अब इस लार्जर वाले circle की कॉर्ड है ये PQ, PQ is the chord, PQ chord है। अच्छा, आपको लार्जर वाले circle की रेडियस पता है सर कितनी, 5 सेंटीमीटर। इस लार्जर वाले circle की रेडियस मुझे गिवन है 5 सेंटीमीटर, यानी कि ओपी की लेंथ एक तरह से मुझे गिवन है। अच्छा, और ओ आर देखो, आर मैन आर पॉइंट पे अगर सपोज ये कॉर्ड जो है, ये कॉर्ड जो है ये स, इस स्मॉलर circle को, दो कॉन्सेंट्रिक Circles हैं, तो लार्जर वाले circle की ये जो कॉर्ड पीक्यू है ये स्मॉलर circle को इस आर पॉइंट पे टच करके जा रही है, यानी कि आर क्या हो गया, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो सेंटर से अगर मैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को ज्वाइन करूं तो ये क्या होगी, रेडियस होगी। क्या रेडियस होगी स्मॉलर वाले circle की? और क्या मुझे स्मॉलर वाले circle की रेडियस गिवन है सर कितनी, 3 सेंटीमीटर। तो मैंने सोचा कि सर रेडियस पता लग गई तो ये रेडियस और टेंजेंट के बीच ये जो एंगल बनता है ये कितने डिग्री का होता है सर, 90 डिग्री का होता है। बात क्लियर। अगर ये एंगल 90 डिग्री का है तो क्या लग जाएगा सर, इस triangle O R P, O R P इसके अंदर क्या लगा देंगे सर, एक Pythagoras theorem. Pythagoras theorem apply करके क्या पी आर की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, हो जाएगा सर, हो जाएगा, इतना काम हो जाएगा। तो आपने एक चीज ये सोची कि सर हम ये भी जानते हैं कि सर ये अगर circle के सेंटर से कॉर्ड के ऊपर एक परपेंडिकुलर अगर ड्रॉ करी जाए कि सर पी क्यू क्या है, कॉर्ड है लार्जर वाले circle पे, और सेंटर इसका भी ओ है, इस ओ सेंटर से इस लार्जर वाले circle की कॉर्ड पी क्यू पे अगर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करी जाए तो वो कॉर्ड को क्या करती है, बाइसेक्ट करती है, यानी कि सर ये वाला part P R is equal to P Q. बात करेक्ट। तो मैं अगर इस पार्ट को कैलकुलेट करूं तो इस वाले पार्ट की लेंथ भी आ जाएगी, और अगर दोनों पार्ट की लेंथ आ गई तो मैं पी क्यू की लेंथ बता दूंगा। यही तो मुझे कैलकुलेट करना है। तो मैंने लिखा सर यहाँ पे, यहाँ पे लिखा सर इसमें ओपी हमें पता है, OP is 5 centimetre, radius of larger circle. Then हमें पता है sir O R is equal to 3 centimetre, radius of smaller circle. Then PQ is chord, PQ is chord, chord for larger circle and PQ is tangent for smaller circle. अब अगर ये इस पे टेंजेंट है तो हमें पता है दिस एम्प्लॉयज ओ आर जो रेडियस है वो क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी किस पे, कॉर्ड पी क्यू पे। और अगर रेडियस सेंटर से, सेंटर से अगर हम कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, ओ आर आप खुद ही कह रहे हो सर परपेंडिकुलर है, अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो कॉर्ड को क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। दिस एम्प्लॉयज हम कह सकते हैं sir P R is equal to Q R, this implies sir हमें जो पी क्यू कैलकुलेट करना है which is equal to P R plus Q R, यानी कि sir P R Q R के इक्वल है, तो क्या मैं कह सकता हूं इसे two P R, two P R कहा जा सकता है, टू पी आर कहा जा सकता है कि सर इसे आप टू पी आर ये भी तो कह सकते हो, ये भी तो कह सकते हो, बिल्कुल sir P Q is equal to two P R कहा जा सकता है। तो अब मैं अप्लाई करता हूं Pythagoras theorem in triangle O R P. So in triangle O R P, इस ट्रायंगल के अंदर लगाओ जरा पाइथागोरस थ्योरम, क्या कहोगे सर, ओ पी का स्क्वायर, पाइथागोरस थ्योरम हाइपोटेनस का square is equal to perpendicular, perpendicular O R का square, O R square plus P R square, correct. OP की वैल्यू आपको पता है सर कितनी, 5, तो 5 का स्क्वायर डायरेक्ट लिख दें 25। ओ आर की वैल्यू पता है 3, 3 का स्क्वायर डायरेक्ट लिख दें 9 is plus P R square, ये मुझे कैलकुलेट करना है। तो यहां से पी आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी, 25 में से 9 माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा सर 16। तो यहां से सिंस पी आर क्या है, एक डिस्टेंस है, तो आप बोलोगे sir negative value plus minus 4 आना चाहिए था, लेकिन नेगेटिव वैल्यू को अगर मैंने नेग्लेक्ट कर दिया तो आप बोल दोगे सर पी आर की लेंथ आ गई 4 सेंटीमीटर। आपको कैलकुलेट क्या करना है sir, P Q length of chord, sir length of chord that is PQ is equal to क्या लिखा है आपने टू पी आर, यानी कि two into four, two into four करेंगे sir, two into four which is equal to P Q is equal to eight unit लिख देंगे सेंटीमीटर। आया, कैलकुलेट हो गया कॉर्ड की लेंथ। कंसेप्ट समझ में आया कि इस एक क्वेश्चन के अंदर छोटा सा सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन इसमें कंसेप्ट्स कितने सारे हमने सीख लिए, कितने सारे कंसेप्ट्स जो हमने रिवाइज भी कर लिए जो प्रीवियस सेशंस के अंदर हम डिस्कस कर चुके हैं। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। अब की बार आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है, एक क्वाड्रिलेटरल है A B C D is drawn to circumscribe a circle, prove that AB plus CD plus AD is AB plus CD is equal to AD plus BC। जितना आपको कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है ना, उससे भी ज्यादा इजी होगा। बोलो कैसे, देखो अभी आपको दिखाते हैं कि सर ये circle है, और एक quadrilateral A A B C D, ये क्या कर रहा है, इसको सर्कमस्क्राइब कर रहा है, सर्कमस्क्राइब कर रहा है। तो मुझे बोल रहा है कि सर आप इसकी साइड ए बी और सी डी, ए बी और सी डी का सम इसकी साइड बी सी और ए डी के इक्वल प्रूफ करके बताओ। ये हमें प्रूफ करना है। तो देखो कैसे करते हैं, बहुत ही सिंपल सा। अच्छा, इस circle के लिए क्या ये ए पॉइंट क्या हो गया, इसका एक एक्सटर्नल पॉइंट। अगर ये एक्सटर्नल पॉइंट है तो बोलो क्या इसकी लेंथ ए एस, क्या इसकी लेंथ ए पी के इक्वल होगी कि सर एस और पी क्या हो गए, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, तो ए एस और ए पी क्या है, टेंजेंट है, और एक एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट जो ड्रॉ करी जाती है circle पे वो हमेशा इक्वल लेंथ की होती है। तो हम लिख सकते हैं कि sir from point A, from point A हम लिख सकते हैं since A S and A P are tangent so A S is equal to A P कहा जा सकता है। सिमिलरली इसी तरह से जरा देखो क्या सर ये बी इसका एक एक्सटर्नल पॉइंट है और इस एक्सटर्नल पॉइंट से इस पे फिर से दो tangents ड्रॉ हो रही है, एक कौन सी कि सर पीबी और दूसरी कौन सी कि सर बी क्यू, तो ये दोनों भी क्या होगी सर, इक्वल होगी। तो हम लिखेंगे सिमिलरली फ्रॉम पॉइंट बी, अब इससे कौन कौन सी टेंजेंट है sir, B PB and B Q, तो हम लिख देंगे sir B Q is equal to BP, लिख दे, करेक्ट है। अच्छा सिमिलरली क्या आप इस पॉइंट सी से भी देख सकते हो कि सर इस पॉइंट सी से, ये भी तो एक एक्सटर्नल पॉइंट है, इससे भी इस पे दो tangents क्रॉस हो रही है कि सर एक सी आर और एक सी क्यू, इन दोनों की लेंथ भी क्या होगी सर, इक्वल होगी। तो हम लिख सकते हैं सिमिलरली फ्रॉम पॉइंट सी, इस पॉइंट सी से इस पे जो दो tangents ड्रॉ हो रही है कौन सी, C Q is equal to C R, correct. Similarly इसी तरह से सर क्या बात है, हो गया क्या क्वेश्चन सॉल्व। देखो जरा कि ये एक्सटर्नल पॉइंट डी है, इस एक्सटर्नल पॉइंट डी से इस पे दो tangents क्रॉस हो रही है, D R and D S, इन दोनों की लेंथ भी क्या होगी सर, इक्वल होगी। एक्सटर्नल पॉइंट से सर tangents अगर ड्रॉ करें तो वो उनकी लेंथ हमेशा इक्वल होती है। सो फ्रॉम पॉइंट डी हम यहाँ पे कह सकते हैं कि sir D R is equal to D S, D S is equal to D R. अब अगर मैं इसे सपोज इक्वेशन वन, इसे इक्वेशन टू, इसे इक्वेशन थ्री, इसे इक्वेशन फोर कहता हूं, तो अगर इन फोर इक्वेशंस को हम ऐड कर दें by adding equation one plus two plus three plus four, कि हम यहां पे लिखें adding equation one plus two plus three plus four, अगर चारों इक्वेशंस को ऐड किया जाए तो हमेशा एलएचएस में जब इक्वेशंस को ऐड करते हैं तो एलएचएस में एलएचएस वाला पार्ट, आरएचएस में आरएचएस का पार्ट ऐड होता है। तो देखें एलएचएस में क्या क्या है कि sir A S plus B Q plus C Q plus D S is equal to RHS में क्या क्या है sir, A P plus BP plus C R plus D R. जरा गौर करो, अब जरा देखो कि सर ये B Q plus C Q, देखना जरा कि सर ये B Q plus C Q, diagram में देखो कि सर ये रहा बी क्यू और ये रहा सी क्यू, अगर इन दोनों को ऐड किया जाए तो क्या कंप्लीट साइड बी सी बन सकती है? सर इन दोनों को ऐड करूंगा ना तो यहां से साइड आ जाएगी बी सी। इसी तरह से ए एस और डी एस, अगर हम ए एस और डी एस इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या कंप्लीट साइड ए डी बन जाएगी? ए डी। तो इन दोनों को ऐड करके क्या आप लिख सकते हो यहाँ पे A D plus is equal to, इधर से देखो कि सर ए पी और बी पी, देखो सर ए पी और बी पी इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या कंप्लीट साइड ए बी फॉर्म हो जाएगी? तो लिखो सर इन दोनों को ऐड करके यहाँ पे ए बी और similarly C R plus D R, sir C R plus D R इन दोनों को ऐड किया जाए तो कंप्लीट साइड सी डी कह सकते हो। सर इन दोनों को ऐड करके हम कह सकते हैं प्लस में सी डी। देखो क्या आपको यही प्रूफ करना था? जरा गौर करो सर मुझे क्या प्रूफ करने के लिए बोला गया था? मुझे A B plus C D, A B plus C D is equal to A D plus B C, A D plus B C, यही तो प्रूफ करने के लिए बोल रहा था। तो क्या हमने इसे प्रूफ कर दिया? कितना सिंपल, हेंस प्रूफ्ड। बात क्लियर हुई? तो ये वाला क्वेश्चन भी बोलो हमने सॉल्व कर दिया। क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अपने आप में एक बेहतरीन सा क्वेश्चन, इजी बनाएंगे इस क्वेश्चन को, बिल्कुल बहुत इजी कर देंगे इस क्वेश्चन को। देखो इंपॉर्टेंट भी मार्क कर देना, अपने आप में बेहतरीन सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कहता है कि sir X Y and X dash Y dash are two parallel tangents to a circle with centre O. कि सर एक्स डैश वाई डैश और एक्स वाई ये दो क्या है, पैरेलल tangents हैं। दोनों क्या है, पैरेलल tangents हैं। किसके ऊपर? कि सर इस circle जिसका सेंटर ओ है। Another tangent A B with point of contact C intersecting X Y at A and X dash Y at B. कि सर एक और टेंजेंट है, एक और ये रही टेंजेंट, और ये टेंजेंट जिसका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या है सर, सी पॉइंट है। और ये टेंजेंट क्या करती है सर, इस एक्स वाई और X dash Y dash tangents को ए और बी पॉइंट्स पे कट कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है। तो हमें ये प्रूव करना है कि angle A O B is equal to 90 degree होगा। कि सर ए ओ बी ये वाला जो एंगल है ना, इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच जो एंगल बन रहा है ये 90 डिग्री का होगा। तो देखो इसको हम कैसे प्रूव करते हैं, इसको प्रूव करने का तरीका देखते हैं। सर देखो बड़ा ही इजी से हम अभी करेंगे। देखो सबसे पहले कंस्ट्रक्शन आपको करना है कि सर इस ओ को मैंने सी से ज्वाइंट कर दिया, ओ को सी से ज्वाइंट कर दिया। अब आपको कितने ट्रायंगल्स दिख रहे हैं सर? देखो एक ट्रायंगल ये वाला, दूसरा ट्रायंगल ये वाला, तीसरा ट्रायंगल ये वाला और ये फोर्थ ट्रायंगल, चार, चार ट्रायंगल्स दिखने लगे। अब मैं पहले क्या करता हूँ, वन और टू को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करता हूँ, फिर थ्री और फोर को हम आपस में कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे। जैसे ही हमने कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करी ना, अपने आप देखो क्वेश्चन सॉल्व होता हुआ आपको दिखेगा। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, ट्रायंगल वन और ट्रायंगल टू, जिनके नाम क्या है, triangle O P A, triangle O P A and triangle O C A, O C A, इन दोनों ट्रायंगल्स को जरा देखो। इन दोनों ट्रायंगल्स में क्या ओपी साइड है, इसकी साइड ओसी के इक्वल होगी? क्यों? दोनों रेडियस है, तो हम लिख सकते हैं sir OP is equal to OC, क्यों सर? रेडियस है, रेडियस है। क्या इसी तरह से OA साइड दोनों के बीच में कॉमन है? OA साइड कॉमन है कि sir OA is equal to OA common, common है। अच्छा, ये एक्सटर्नल पॉइंट ए से क्या इस circle पे दो tangents है, PA और PAC, PA और AC दो एक्सटर्नल टेंजेंट, दो tangents हैं। अगर ये tangents है तो टेंजेंट की लेंथ तो हमेशा इक्वल होती है, तो मैं कह सकता हूं सर ये वाली साइड इस वाली साइड की इक्वल होगी, तो हम लिख सकते हैं PA is equal to AC, क्यों? टेंजेंट है, tangent from A, from point A. Similarly, similarly, चलो सिमिलरली की बात बाद में करेंगे, पहले हम ये लिख देते हैं कि सर अब देखो साइड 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 क्राइटेरिया से क्या ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए, तो हम लिख दें यहाँ पे so triangle OPA is congruent to triangle OCA by side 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 criteria. अब ये दोनों ट्रायंगल्स अगर कॉन्ग्रुएंट हो गए तो सीपीसीटी आएगा। क्या सीपीसीटी से हम ये कह सकते हैं कि सर इसका ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा? बात करेक्ट है सर, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, बिल्कुल सर। तो इससे एंगल अगर वन कहता, कह देता हूं समझ, इजीली बनाने के लिए कि सर लिखने में इजी रहे तो इसलिए कह देता हूं एंगल वन ये है और ये एंगल टू है, तो हम लिख देते हैं sir angle one is equal to angle two. अगर ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए तो हम लिख सकते हैं sir angle one is equal to angle two from CPCT. ठीक है। सिमिलरली आप इन दोनों ट्रायंगल्स को भी कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर सकते हो। कैसे कि सर इन दोनों ट्रायंगल्स को अगर हम लिखें, so in triangle O Q B, O Q B and triangle O C B, O C B, same वही प्रोसेस कि सर ओ क्यू ओ सी के इक्वल होगा क्योंकि दोनों रेडियस है, O Q is equal to O C, दोनों रेडियस है, ओ बी लाइन दोनों के बीच में कॉमन है, दोनों ट्रायंगल्स में कॉमन है, so O B is equal to O B, same. अच्छा, बी पॉइंट एक्सटर्नल पॉइंट है, इस एक्सटर्नल पॉइंट से इस पे दो tangents ड्रॉ हो रही है, एक है कौन सी क्यूबी और दूसरी कौन सी है बीसी, ये दोनों भी इक्वल होंगी, तो हम लिख सकते हैं sir B Q is equal to B C, तो ये दोनों ट्रायंगल्स भी क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे। सेम वही triangle O Q B is congruent to triangle O C B by S S S rule. अगर ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए तो फिर आएगा सर सीपीसीटी। सीपीसीटी से क्या कह सकते हो सर, ये वाला एंगल को अगर मैं सपोज थ्री कहता हूं तो ये वाला एंगल को अगर फोर कहता हूं, सेम प्रोसेस, तो एंगल थ्री और फोर, एंगल थ्री और फोर सीपीसीटी से इक्वल होंगे, तो हम लिख सकते हैं सर इससे हम कह सकते हैं angle three is equal to angle four.
कहा जा सकता है। अब आप जरा देखना कि आपको ये गिवन है कि sir X Y and X dash Y ये दोनों क्या है, पैरेलल Tangents हैं, इनके पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट Circle पे पी और क्यू हैं। अभी हमने थोड़ी देर पहले एक थ्योरम भी प्रूफ करी थी कि हमने कहा था कि सर ये पी क्यू क्या होगी, डायमीटर होगी, क्योंकि एक डायमीटर के दोनों एक्सटर्नल पॉइंट के ऊपर जब Tangents ड्रॉ करी जाती है तो वो एक दूसरे के पैरेलल होती है। तो यहाँ पे पी क्यू क्या हो गई, डायमीटर। डायमीटर यानी कि सर ओ पॉइंट सेंटर से जा रही है और एक स्ट्रेट लाइन है, तो हम लिख सकते हैं since PQ is a diameter, diameter, diameter ये क्यों लिखा, क्योंकि सर इससे ये पता लग गया कि PQ जो लाइन है ना वो एक स्ट्रेट लाइन है। अब स्ट्रेट लाइन पे अगर इस पॉइंट O पे, इस पॉइंट O पे जितने भी एंगल्स बन रहे हैं इन सभी एंगल्स का सम कितना होता है सर, 180 डिग्री होता है। एक लाइन पे सभी एंगल्स का सम 180 होता है। तो मैं लिखूं सर यहाँ पे this implies angle 1 plus angle 2 plus angle 3 plus angle 4, इन सभी एंगल्स का सम कितना होगा सर, 180 डिग्री, करेक्ट। कि सर 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 चारों एंगल्स का सम कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। अब एंगल, एंगल 1 जो है वो एंगल 2 के इक्वल है। सर ये वाला जो एंगल है ना वो तो एंगल 2 के इक्वल है, तो इसकी जगह अगर मैं एंगल 2 लिख दूं प्लस ये एंगल 2 पहले से लिखा हुआ है। अच्छा इस ये एंगल 4 एंगल 3 के इक्वल है, तो ये एंगल 3 को एज इट इज लिख दूं और एंगल 4 की जगह मैं 3 लिख दूं, तो बोलो क्या ये 180 डिग्री के इक्वल अभी भी रहेगा। अब एंगल 2 प्लस एंगल 2 कितने एंगल 2 हो गए sir, 2 angle 2 plus angle 3 plus angle 3, sir 2 angle 3 is equal to 180 degree. अच्छा तो अगर दोनों में से कॉमन निकाल लिया जाए तो 2 कॉमन आ गया, angle 2 plus angle 3 is equal to is equal to 180 degree. तो यहां से अगर 2 उधर डिवाइड में जाएगा तो आप कहोगे sir angle 2 plus angle 3 is equal to 90 degree. और जरा देखो कि sir angle 2 plus angle 3 अगर दोनों एंगल्स को सम किया जाए, इन दोनों एंगल्स का सम किया जाए तो ये क्या एंगल ए ओ बी बना रहे हैं कि sir angle 2 plus angle 3 किसके बराबर है, एंगल ए ओ बी के बराबर है। तो यहां से 2 प्लस 3 को मैं लिख सकता हूं, रिप्लेस कर सकता हूं कि angle A O B is equal to 90 degree. क्या यही हमें प्रूफ करना था? देखो जरा, क्या हमें यही प्रूफ करना था? एंगल ए ओ बी को 90 डिग्री हमें प्रूफ करना था, हमने कर दिया। कितना इजी, कितना इजीली आपने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर दिया है ना, इजी। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अपने आप में एक बेहतरीन सा क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन देखो, proof that the parallelogram circumscribing a circle is a rhombus. कि एक पैरेललोग्राम जो क्या करे, एक Circle को सर्कमस्क्राइब करे तो वो क्या होता है, एक रोम्बस होता है। सबसे पहले इसका डायग्राम देखते हैं कि सर देखो कि ये कोई Circle है जिसको एक पैरेललोग्राम सर्कमस्क्राइब कर रहा है। अब ये ए बी सी डी क्या है, एक पैरेललोग्राम आपको दिया हुआ है और आपको बोलता है कि आप प्रूव करो कि ये जो पैरेललोग्राम, ये पैरेललोग्राम नहीं, ये रोम्बस है। ये क्या है, रोम्बस है। तो मैं सबसे पहले देखता हूं सर मुझे गिवन क्या है। मैं जरा लिखूं यहाँ पे कि सर हमें ये गिवन है कि A B C D ABCD is a parallelogram. अब अगर ये पैरेललोग्राम आपको दिया हुआ है तो इसका मतलब पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज ये फॉलो कर रहा है, यानी कि इसकी ऑपोजिट साइड्स पैरेलल और इक्वल होगी, होगी। तो मैं कह सकता हूं सर इसकी side A B is equal to इसकी side C D and also A B is parallel to C D, correct है। सिमिलरली, सिमिलरली मैं ये भी कह सकता हूं सर बी सी जो साइड है वो सी डी ए डी साइड के इक्वल है। Similarly BC is equal to BC is equal to AD and BC is also parallel to AD, correct है कि सर ये तो फॉलो करेगा, ठीक है, ये हमने लिखा। चलो अब मुझे ये प्रूफ करना है, टू प्रूव, टू प्रूव में क्या आ जाएगा कि सर हमें ये प्रूफ करके बताना है कि ये जो ये जो एबीसीडी है ये पैरेललोग्राम नहीं, ये रोम्बस है। हमें ये प्रूव करना है कि sir ABCD is a rhombus, rhombus. और रोम्बस क्या होता है सर, पैरेललोग्राम और रोम्बस में क्या डिफरेंस है कि सर रोम्बस में भी ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होती है, बिल्कुल होती है, लेकिन रोम्बस के अंदर सब की सब साइड्स इक्वल भी होती है। तो अगर मैं कैसे भी करके इसकी ऑल साइड्स को इक्वल प्रूफ कर दूं तो क्या ये रोम्बस प्रूफ हो जाएगा? हो जाएगा, बात करेक्ट हुई। तो मैं, मेरे को एक तरह से करना क्या है, मुझे इसकी ऑल साइड्स यानी कि sir A B is equal to B C is equal to C D is equal to A D, ये मुझे प्रूफ करना है। तो देखो अब मैं इसे प्रूफ कैसे करता हूं, कैसे प्रूफ करते हैं कि सर इसमें सेम जो हमने पहले भी किया था कि सर ये वाली साइड, ये एक्सटर्नल पॉइंट ए है, इस ए से इस पे दो tangents ए पी और ए एस है, तो दोनों लेंथ में इक्वल होंगे। अभी हमने ऐसा प्रूफ किया था ना, तो हम लिखते हैं सर यहाँ पे कि from point A, from point A मैं लिख सकता हूं कि sir A P is equal to A S. इसी तरह से फ्रॉम पॉइंट बी, इस पॉइंट बी से sir B P is equal to B Q हम लिख सकते हैं sir B P is equal to B Q लिखा जा सकता है। इसी तरह से क्या पॉइंट सी से, इस पॉइंट सी से इस पे भी दो, दो क्या चल रही है टेंजेंट, तो क्या C Q is equal to C R लिखा जा सकता है कि sir C R is equal to C Q लिख सकते हैं। इसी तरह से इस पॉइंट डी से क्या आप ये कह सकते हो सर यहां से भी जो दो tangents क्रॉस हो रही है ना कि डी एस और डी आर ये भी इक्वल होंगी, so D R is equal to D S. फिर हमने क्या किया था, जब हमने ऐसा क्वेश्चन किया था तब हमने क्या किया था, चारों को ऐड कर दिया था। तो अगर हम इन सबको ऐड कर दें, ऐड कर दें तो क्या आएगा हमारे पास यहाँ पे कि sir A P plus B P plus C R plus D R is equal to A S plus B Q plus C Q plus D S. और आप देखोगे sir A P plus B P किसके बराबर है? सर ए बी के बराबर है। C R plus D R किसके बराबर है? सर सी डी के बराबर है। Is equal to A S और डी एस, ये दोनों का सम किसके बराबर है? सर ये ए डी के बराबर है। और फिगर से देखो बी क्यू और सी क्यू, सर बी क्यू और सी क्यू इनका सम किसके बराबर है? सर बी सी के बराबर है। अब मुझे तो पहले से दिया हुआ है सर, मुझे तो पहले से दिया हुआ है कि सर ए बी जो है वो सी डी के बराबर है, ए बी सी डी के बराबर है। तो यहाँ पे ए बी को इस सी डी की जगह क्या मैं ए बी लिख सकता हूँ? तो यहाँ पे अगर मैंने लिखा कि sir A B plus A B is equal to A D B C के बराबर है, सर दिया हुआ है ए डी बी सी के बराबर है, तो क्या इसकी जगह मैं लिख सकता हूँ sir B C plus B C. तो देखो यहाँ पे आप लिखोगे sir two A B is equal to two B C. अगर टू से टू कैंसिल कर दिया आपने तो आप कह सकते हो sir A B is equal to B C. और अगर ए बी बी सी के बराबर आया सर, ए बी बी सी के बराबर आया, आपने क्या कहा sir A B is equal to B C. अरे सर ए बी तो आप देखो ना सर, ए बी तो आपने कहा था ए बी तो सी डी के बराबर है, सर सी डी के बराबर है, और बी सी सर बी सी तो ए डी के बराबर है, तो इसका मतलब चारों साइड्स क्या इक्वल आ गई? अरे सर चारों साइड्स इक्वल आ गई, और हमें ऑलरेडी पता है ऑपोजिट साइड्स तो पहले से ही पैरेलल है क्योंकि पैरेललोग्राम था कि सर चारों साइड्स इक्वल हो गई, और हमें पता है sir A B C D के पैरेलल है ऑपोजिट साइड्स, यानी कि A B is parallel to C D, ये हमें गिवन था पहले से ही, और B C is parallel to A D, ये भी ऑपोजिट साइड्स पैरेलल है। तो ये क्राइटेरिया, ये कंडीशंस, ये प्रॉपर्टी कौन फॉलो करता है? एक रोम्बस फॉलो करता है। कौन फॉलो करता है सर? रोम्बस। तो बोलो क्या आपने इस ABCD is a rhombus proof कर दिया? यही तो हमें प्रूफ करना था। This is hence proofed. Question solve, question solve. अपने आप में एक बेहतरीन सा क्वेश्चन, बेहतरीन सा क्वेश्चन सॉल्व होकर दिया हमने, इजीली आपने प्रूफ कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, a tangent ABC is drawn to circumscribe a circle of radius 4 centimetre. कि क्या कह रहा है कि एक ट्रायंगल है ए बी सी, ये एक ट्रायंगल है जो सर्कमस्क्राइब कर रहा है एक circle को जिसकी रेडियस कितनी है सर? 4 सेंटीमीटर है। इसकी रेडियस ये देखो गिवन है आपको 4 सेंटीमीटर, ये आपको दिया हुआ है। Such that segment BD and CD, such that segment BD and CD into which BC is divided by a point of contact D, कि सर BC divide होता है इस point of contact D पे of length 8 centimeter, कि सर ये लेंथ BD की लेंथ है 8 सेंटीमीटर और CD की लेंथ 6 सेंटीमीटर, इसकी लेंथ दी हुई है CD की 6 सेंटीमीटर रेस्पेक्टिवली। तो find the sides AB and AC, कि मुझे तो सर ये AB side और AC side की लेंथ फाइंड करने के लिए बोल रहा है, तो कैसे करूं? समझना जरा इस क्वेश्चन में, समझना थोड़ा सा लेंदी है लेकिन इंपॉर्टेंट भी है और इजीली हम इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। देखो कैसे कि सर सबसे पहली बात कि मुझे इसकी लेंथ दी हुई है, ये लेंथ दी हुई है, ये 4 सेंटीमीटर। अभी तक हमने जो क्वेश्चंस करे उसमें भी आपने इस पे तो देख ही लिया है कि सर ये एक एक्सटर्नल पॉइंट हो गया सी, और इस एक्सटर्नल पॉइंट से इस circle पे दो Tangents क्रॉस हो रही है, एक सीई और एक सीडी, और लेंथ ऑफ circles हमेशा क्या होती है, इक्वल होती है from an same external point. तो ये अगर 6 सेंटीमीटर है तो बोलो सीई की लेंथ भी कितनी होगी सर, 6 सेंटीमीटर, बोलो करेक्ट, ठीक है। ये बी क्या हो गया सर, एक्सटर्नल पॉइंट हो गया, और इस एक्सटर्नल पॉइंट से इस circle के ऊपर दो टेंजेंट से एक है बीडी और एक है बीएफ, तो ये अगर 8 सेंटीमीटर की है तो ये लेंथ भी कितनी हो गई सर, 8 सेंटीमीटर, बोलो करेक्ट। अब मुझे तो सर एसी और एबी की लेंथ पूछ रहा है, तो मुझे ये दोनों लेंथ नहीं पता, लेकिन मुझे ये पता है ए क्या है, इसका एक एक्सटर्नल पॉइंट है, एक्सटर्नल पॉइंट से इस पे दो Tangents एई और एएफ क्रॉस हो रही है, दोनों लेंथ में क्या होंगी, इक्वल होंगी। तो अगर मैं इससे x लेट करता हूं तो ये वाला पार्ट भी क्या होगा, x होगा। तो मुझे तो सर एसी और एबी की लेंथ पूछ रहा है ना, तो अगर मुझे ये x की वैल्यू पता लग जाए तो आप अगर x को 6 में ऐड करोगे तो क्या आपको एसी पता लग जाएगा, क्या आप इस x को 8 के अंदर ऐड करोगे तो क्या आपको एबी पता लग जाएगा। तो मेन मुद्दा क्या है सर, इस x की वैल्यू कैलकुलेट करना। बात क्लियर हुई, इतना क्वेश्चन क्लियर हुआ, क्वेश्चन फील हुआ। तो सर मैं यहां पे लिख देता हूं कि सबसे पहले मुझे ए बी कैलकुलेट करना है। ए बी की लेंथ मैंने क्या लिखी है sir, eight plus x, eight plus x centimetre, और ए सी कैलकुलेट करना है। ए सी की लेंथ क्या दिख रही है आपको फिगर के through sir, six plus x, six plus x centimetre कह सकते हो, करेक्ट बात, बिल्कुल सर, बिल्कुल ठीक है, इतना हमें समझ में आया। अब ये x निकालूं कैसे, निकालूं कैसे सर, देखो इसके लिए हम क्या करते हैं, इस ट्रायंगल एबीसी का एरिया कैलकुलेट करते हैं। अब ट्रायंगल का एरिया कैलकुलेट करने के दो मेथड्स होते हैं। पहला मेथड तो कौन सा कि सर एक हिरोन्स फार्मूला जो हम छोटी क्लास में पढ़ते हुए आए, क्लास नाइन्थ के अंदर हमने पढ़ा था हिरोन्स फार्मूला। हिरोन्स फार्मूला के साथ के जरिए मैं इसके साइड्स के जरिए मैं इसका एरिया कैलकुलेट कर सकता हूँ। देन इसी तरह से कि सर मैं इसका एरिया ऐसे भी तो निकाल सकता हूँ, one by two base into height से निकाल सकते हैं सर। ये देखो ये रेडियस है और ये टेंजेंट है, रेडियस और टेंजेंट ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। परपेंडिकुलर है तो अगर मैं इस वाले ट्रायंगल का एरिया निकालूं, इसी तरह से सर ये भी इसकी रेडियस है, रेडियस है तो रेडियस और टेंजेंट ये परपेंडिकुलर है तो इस वाले ट्रायंगल का area base into height, one by two base into height, इस वाले ट्रायंगल का area one by two base into height, इस वाले ट्रायंगल का area one by two base into height करके निकाल सकते हैं। और तीनों का एरिया अगर निकाल के ऐड करा तो भी मेरे पास एरिया आएगा। दोनों को कहीं ना कहीं कंपेयर करेंगे, जब रिजल्ट को कंपेयर करेंगे तो हमारे पास एक्स की वैल्यू आएगी, आएगी आएगी। चलिए तो ये अगर हमने थॉट दिमाग में सेट कर लिया तो अब मैं इसका एरिया कैलकुलेट करूंगा दोनों तरह से। तो सबसे पहले मैं कहता हूं सर, सबसे पहले मैं हिरोन्स फार्मूला के थ्रू कैलकुलेट करता हूं। तो हिरोन्स फार्मूला कहता है कि area of triangle, area of triangle A B C क्या होता है फॉर्मूला, अंडर रूट में हम लिखते हैं सर एस, देन ब्रैकेट में S minus A, S minus B, then S minus C, यही हम कहते हैं।
ठीक है। अब S क्या है, A क्या है, B क्या है, C क्या है, सर मुझे नहीं पता, तो मैं यहाँ लेट कर लेता हूँ ना कि सर देखो ए बी ए सी ये है और B C, B C, B C कितना हो गया, एट प्लस सिक्स ऐड करके हम बोल देंगे सर फोर्टीन सेंटीमीटर। अब तीन लेंथ हैं, तीनों में से किसी को भी लेट कर लो कि सर सपोज इसे मैंने सी लेट कर लिया, इसे मैंने बी लेट कर दिया और इसे मैंने ए लेट कर लिया कि सर ये सी, ये बी और ये ए। सी रिप्रेजेंट कर रहा है ए बी की लेंथ को, बी रिप्रेजेंट कर रहा है ए सी की लेंथ को और ए रिप्रेजेंट करता है बी सी की लेंथ को। तो सबसे पहले तो मैं एस निकालूंगा जो क्या होता है semi perimeter is equal to A plus B plus C by two. बोलो ए की वैल्यू क्या है सर, फोर्टीन है। बी प्लस बी की वैल्यू क्या है सर, सिक्स प्लस एक्स है, सिक्स प्लस एक्स है। सी की वैल्यू क्या है सर, एट प्लस एक्स है। तो यहां से इसको डिवाइड बाय टू, तो फोर्टीन, सिक्स और एट ऐड होके ये भी फोर्टीन, फोर्टीन प्लस फोर्टीन कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और एक्स और एक्स ऐड होके बोलो कितना हो गया sir, two x divided by two, two common लेके अगर हटाओगे तो यहां से क्या आपके पास एस की वैल्यू आएगी कितनी सर, एक्स प्लस फोर्टीन, एक्स की एस की वैल्यू आ जाएगी एक्स प्लस फोर्टीन, करेक्ट है, एस निकल गया। अब ये वैल्यूज ए बी सी आपको पता है, तो क्या ये वैल्यूज मैं फॉर्मूले में पुट करूं, तो यहां पे निकालता हूं सर। देखो अब मैं यहां पे एरिया लिखता हूं, area is equal to under root S की वैल्यू बोलो कितनी कैलकुलेट करी आपने, एक्स प्लस फोर्टीन। तो सबसे पहले लिखा sir x plus fourteen, then bracket में एस माइनस ए, एस की वैल्यू है sir x plus fourteen minus A, A की वैल्यू कितनी है सर फोर्टीन है, तो माइनस कर दूं इसमें से फोर्टीन को, ठीक है। देन एस माइनस बी, तो एस की वैल्यू तो सर एक्स प्लस फोर्टीन है, उसमें से माइनस करना है बी। अब बी की वैल्यू कितनी है सिक्स प्लस एक्स। अब जब माइनस करूंगा तो ये दोनों माइनस के होंगे, यहां पे ध्यान रखना माइनस करते समय, तो ये लिखोगे सर माइनस का सिक्स माइनस का एक्स, करेक्ट। देन उसके बाद S minus C, X, S की वैल्यू है एक्स प्लस फोर्टीन और सी की वैल्यू कितनी है sir x eight plus x, minus करूंगा तो माइनस का एट माइनस का एक्स एट आ जाएगा, करेक्ट, ठीक है। अब इसको जरा सॉल्व करें, देखिए सर क्या क्या कट सकता है। तो अगर हम देखें तो इस ब्रैकेट के अंदर सर ये 14 प्लस 14 माइनस 14 कैंसिल आउट, इस ब्रैकेट के अंदर sir plus x minus x cancel out, इस ब्रैकेट के अंदर plus x minus x cancel out. अब जरा हम इसे सॉल्व करते हैं कि सर देखो यहां से area is equal to under root में ये एक्स प्लस फोर्टीन, ये ब्रैकेट तो एज इट इज, देन उसके बाद यहां से इस ब्रैकेट में 14 14 तो कट गया, तो बचा क्या है सर ओनली x। इधर से क्या बचा है सर 14 में से 6 को माइनस करेंगे क्या बचेगा सर ओनली 8। देन इसी तरह से सर 14 में से 8 को माइनस करेंगे तो क्या बचेगा ओनली 6। 8 और 6, 8 6 जा 48, 48 का स्क्वायर रूट सर 48 आ रहा है। देखो जरा इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं सर 48 को क्या मैं 16 4 जा 48 कह सकता हूं। देन उसके बाद आगे ये x है और ब्रैकेट में ये x प्लस फोर्टीन है, बोलो करेक्ट। ऐसा लिखने के पीछे रीजन क्या था सर 16 फोर जा मैंने, अ, सिक्स, सॉरी एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, तो सिक्सटीन फोर ज़ा, सॉरी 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 क्या लिखा हमने, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट लिखा जा सकता है, ठीक है, करेक्ट। अब 16 इंटू थ्री लिखने के पीछे रीजन था जिससे मैं 16 का स्क्वायर रूट निकाल दूं। तो यहां से क्या आपके पास एरिया आ गया इस ट्रायंगल का, सर 16 का स्क्वायर रूट होके आ गया 4, अंडर रूट में बचा हमारे पास थ्री एक्स ब्रैकेट में एक्स प्लस फोर्टीन, ठीक है। ये हमने निकाला, इसे सम इक्वेशन नंबर वन हमने रिप्रेजेंट कर दिया। ये मैंने ट्रायंगल एबीसी का एरिया कैलकुलेट करा बाय यूजिंग हिरॉन्स फॉर्मूला, इसे इक्वेशन नंबर वन रिप्रेजेंट कर दिया। अब सेम इसी तरह से मैं इस ट्रायंगल का एरिया कैलकुलेट करूंगा, कौन से तरीके से कि सर अब one by two base into height वाले फॉर्मूले से निकालेंगे। तो देखो सर इसको नेक्स्ट पेज पे करते हैं कि सर ये ट्रायंगल हमारे को गिवन है, ये साइड हमने सिक्स कहा था, ये साइड हमने एट कह दिया था, ये एक्स थी और ये एक्स थी, ठीक है। तो सबसे पहले इन ट्रायंगल्स का एरिया मुझे कैलकुलेट करना है। ये फोर है, ये भी फोर है और ये भी फोर है, क्योंकि ये सब रेडियस है, ठीक है। तो सबसे पहले area of triangle O B C, area of triangle मैं लिखता हूं सर यहाँ पे, area of triangle O B C, बोलो एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है? ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला हम क्या लिखते हैं sir, one by two into base into corresponding height. तो यहां पे मैं लिखूंगा सर वन बाई टू बेस, बोलो इस ओबीसी ट्रायंगल का बेस क्या हो गया सर, सिक्स प्लस एट यानी कि फोर्टीन इंटू हाइट क्या है सर, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, वर्टेक्स से परपेंडिकुलर डिस्टेंस that is four, लिख दें यहाँ पे। तो फोर से अगर ये कैंसिल होगा तो बोलो कितना आ जाएगा सर, ट्वेंटी एट यूनिट लिखोगे सर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी तरह से एरिया ऑफ ट्रायंगल अगर मैं इस ओ ए सी, ओ ए सी इस ट्रायंगल का एरिया निकालूं तो सर लिखूंगा वन बाई टू, बेस इसका कितना है सर सिक्स, ये एक्स ये, तो सिक्स प्लस एक्स क्या इसका बेस हो गया, तो लिखेंगे सर यहाँ पे एक्स प्लस सिक्स, और हाइट क्या है सर फोर, हाइट क्या है फोर, बोलो फोर से क्या ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो टू कैंसिल करके आपने लिखा सर टू ब्रैकेट में एक्स प्लस सिक्स यानी कि सर कितना आ गया two x plus twelve, unit लिख दोगे सर सेंटीमीटर स्क्वायर। देन उसके बाद area of triangle O A B, O A B which is equal to one by two base, base बोलो इसका कितना है sir eight plus x, eight plus x into height कितनी है सर इसकी फोर, तो सॉल्व करो टू से ये कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपके पास टू ब्रैकेट में एट प्लस एक्स, अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास sixteen two x plus sixteen centimetre square. अब मुझे इस कंप्लीट ट्रायंगल एबीसी का अगर एरिया चाहिए तो मैं इन दो, तीनों ट्रायंगल्स का एरिया क्या मैं ऐड कर दूं, तो मुझे इस कंप्लीट ट्रायंगल एबीसी का एरिया मिल जाएगा। तो लिखिए सर यहाँ पे triangle ABC, area of triangle, area of Triangle ABC is equal to कि sir 28 plus two x plus twelve plus two x plus sixteen, two x और टू एक्स ऐड होके बोलो कितना लिखोगे sir four x, twenty eight plus twelve plus sixteen बोलो कितना हो गया सर फिफ्टी सिक्स, करेक्ट। यूनिट लिख दोगे सर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसे सपोज आपने इक्वेशन नंबर टू कह दिया। तो क्या आपने इस ट्रायंगल एबीसी का एरिया दोनों तरह से कैलकुलेट कर लिया कि सर फ्रॉम इक्वेशन वन अगर हम देखें तो एरिया इस ट्रायंगल का ये होना चाहिए, इक्वेशन टू से अगर देखूं तो एरिया इसका ये होना चाहिए, तो दोनों इसी ट्रायंगल, इस सेम ट्रायंगल एबीसी के ही तो एरिया है, तो दोनों को क्या हम इक्वेट कर सकते हैं। सो फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू अगर हम यहाँ पे लिखें फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, हमने पहले कहा था सर इक्वेशन वन से एरिया कितना है फोर अंडर रूट में फोर अंडर रूट में थ्री एक्स ब्रैकेट में एक्स प्लस फोर्टीन, करेक्ट। और इक्वेशन टू से आप इसका एरिया बता रहे हो sir four x plus fifty six, correct. अच्छा जरा देखना कि सर इस फोर एक्स प्लस फिफ्टी सिक्स में से क्या फोर कॉमन निकाल सकते हैं, अगर फोर कॉमन आया तो बोलो ये लिखा जाएगा सर एक्स प्लस फोर्टीन, ठीक है। क्या ये फोर एल एच एस वाला ये फोर आर एच एस वाले इस फोर से कैंसिल आउट हो सकता है? तो आपके पास क्या बचा कि सर यहां से हमारे पास क्या बच गया, यहां से हमारे पास बचा अंडर रूट में थ्री एक्स ब्रैकेट में x plus fourteen is equal to x plus fourteen. अब अगर इधर से स्क्वायर रूट हटाएंगे, अगर इधर से स्क्वायर रूट हटाएंगे तो क्या इधर स्क्वायर आ जाएगा? बात करेक्ट कि सर इधर से स्क्वायर रूट अगर आपने हटाया, ये स्क्वायर रूट अगर आपने इधर से हटाया तो उधर स्क्वायर लगा दिया, ठीक है सर, बिल्कुल करेक्ट, कोई टेंशन नहीं। अब इसमें देखा सर यहाँ पे ये x प्लस फोर्टीन और उधर x प्लस फोर्टीन का स्क्वायर, तो क्या ये ब्रैकेट को मैं इसके एक स्क्वायर कम हो जाएगा? बात करेक्ट सर, बिल्कुल ठीक है। तो यहां से अब हमारे पास क्या बचा कि सर यहां से अब हम कह सकते हैं इधर से हमारे पास एल एच एस में बचा है only three x is equal to x plus fourteen, तो यहां से एक्स एक्स एक तरफ किया तो यहां से आएगा आपके पास two x is equal to fourteen, तो कैलकुलेट करोगे तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया सर सेवन। यही तो कैलकुलेट करना था सर, जिसके लिए इतने हमने कैलकुलेशन करी। अब x की वैल्यू आपके पास आ चुकी है, तो बोलो अब हम निकाल सकते हैं क्या कि सर मुझसे अब आप पूछो सर एसी की लेंथ, आपने लिखा था ना सर एसी, एसी आपने लिखा था sir AC is equal to क्या सिक्स प्लस एक्स आपने कहा था, सिक्स प्लस एक्स, एक्स की वैल्यू आपको पता है सर सेवन, तो सिक्स प्लस सेवन अगर हम करेंगे तो कितना आ जाएगा थर्टीन, यूनिट लिख दोगे सेंटीमीटर, करेक्ट। अच्छा इसी तरह से क्या मैं ए बी की लेंथ बता सकता हूं कि सर ए बी Is equal to कितना है, एट प्लस एक्स, यानी कि sir eight plus seven which is equal to fifteen centimetre. क्या यही हमें कैलकुलेट करना था? हमने कैलकुलेट कर दिया, आंसर तैयार। क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन समझ में आया? So number of tangent from a point on his circle, इस पे बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस थे वो भी हमने डिस्कस कर लिए और इस पे बेस्ड जो थ्योरम्स थी वो भी हमने डिस्कस कर लिए। आई होप आपको सभी चीजें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। Thank you for joining with us, thank you so much guys, thank you.